नमस्कार, Cnews Bharat में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है और इस वक्त मैं आपके साथ रुचा सिंह। बिहार की सियासत में इन दिनों एक बहुत ही दिलचस्प और चौंकाने वाली खबर छाई हुई है और ये खबर किसी विकास कार्य या कानून व्यवस्था से जुड़ी नहीं बल्कि एक शादी से जुड़ी हुई है। जी हां, हम बात कर रहे हैं JDU के पूर्व विधायक Ram Balak Singh की, जिनका नाम अब सिर्फ दूल्हा के तौर पर नहीं बल्कि सियासत के शतरंजी खिलाड़ी के तौर पर भी लिया जा रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि शादी और राजनीति का क्या कनेक्शन है, तो जनाब ये शादी महज एक दाम्पत्य संबंध का मामला नहीं बल्कि एक राजनीतिक मास्टर स्ट्रोक बन सकती है। 62 साल की उम्र में Ram Balak Singh ने 31 साल की रवीना से शादी कर ली है और ये शादी एकदम फिल्मी तरीके से हुई, यानी हरिपुर गांव में मंदिर में शादी की रस्में हुई और फिर अपनी नवविवाहित पत्नी को लेकर विभूतिपुर स्थित अपने पैतृक घर पहुंचे। अब तो जैसे Samastipur जिले में हर किसी की जुबान पर सिर्फ एक ही नाम है, Ram Balak Singh और उनकी नई दुल्हनिया। लेकिन सियासत के जानकार जानते हैं कि इस शादी के पीछे सिर्फ और सिर्फ Ram Balak Singh की राजनीतिक चालें काम कर रही हैं। 2025 के विधानसभा चुनाव से पहले ये शादी एक तुरुप का इक्का साबित हो सकती है। पिछले 3 साल से Ram Balak Singh अकेले ही जीवन बिता रहे थे क्योंकि उनकी पहली पत्नी आशा रानी का निधन हो चुका था। अब ऐसे में इस नए रिश्ते को देखकर राजनीतिक हलकों में हलचल मच गई है। आशंका जताई जा रही है कि JDU के विधायक रहे Ram Balak Singh को इस बार टिकट मिलना मुश्किल हो सकता है। एक तो उनकी उम्र और दूसरे उन पर कई संगीन अपराधों के आरोप भी हैं, जिनकी वजह से उनका राजनीतिक करियर कुछ हद तक विवादों से घिर चुका है। साथ ही वो पहले ही सजा पा चुके हैं और इस बार पार्टी के भीतर उनकी स्थिति कमजोर हो सकती है। ऐसे में इस नए विवाह को एक राजनीतिक रणबांकुरे की कड़ी मेहनत और रणनीति के रूप में देखा जा रहा है। अब राजनीतिक गलियारों में चर्चा ये है कि शादी के बाद Ram Balak Singh ने सियासी पैंतरेबाजी की नई दिशा एक दी है और उनके द्वारा की गई इस शादी के बाद अब वो अपनी पत्नी के नाम पर विधानसभा चुनाव में टिकट की दावेदारी पेश कर सकते हैं। दरअसल उनके खिलाफ टिकट कटने का खतरा मंडरा रहा था, लेकिन अब उनकी पत्नी रवीना के नाम से टिकट के दावेदार के रूप में उभरने की संभावना हो सकती है। कहीं ना कहीं ये भी माना जा रहा है कि अपनी पत्नी को राजनीति में उतारकर Ram Balak Singh ने आने वाले चुनाव में एक नया मोर्चा खोल दिया है। तो जनाब 62 साल की उम्र में शादी करके उन्होंने ये साबित कर दिया है कि राजनीति में उम्र का कोई मतलब नहीं और अगर पत्नी के नाम पर टिकट मिलने का मौका हो तो उम्र तो बस एक नंबर है। वैसे भी अब तो उनके चुनावी चाय के कप में कुछ और ही मसाला है, रवीना के रूप में एक नई पार्टी उम्मीदवार। आखिरकार बिहार की सियासत में शादी से बड़ा कोई इवेंट हो ही नहीं सकता।
Ram Balak Singh ने साबित कर दिया कि विवाह भी अब वोट के लिए हो सकता है। तो बस अभी इंतजार रहेगा कि अगली बार उनके दूल्हा बनने की चर्चा कहां होती है, Samastipur के चुनावी मंच पर या फिर किसी और राजनीतिक गलियारे में। फिलहाल के लिए हमारी इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए जुड़े रहिए CNEWS Bharat के साथ। हर खबर आपके साथ, आपके हाथ।